नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। commerce student को Bihar STET में शामिल नहीं करने पर हाईकोर्ट ने सरकार से मांगे जवाब। commerce student को सेकेंडरी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट में शामिल नहीं किए जाने के मामले में पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार सहित बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से जवाब की मांग की है। न्यायमूर्ति पार्थसारथी एकल पीठ ने मोहम्मद अरफरोज और अन्य की तरफ से दायर याचिका पर सुनवाई करने के दौरान उक्त बातें कही हैं। कोर्ट की तरफ से जारी की गई जानकारी के अनुसार 25 सितंबर 2019 को शिक्षा विभाग के उप सचिव ने एक रिपोर्ट जारी कर शिक्षकों के रिक्त पदों के बारे में सरकार को रिपोर्ट सौंपी थी। यह रिपोर्ट सूबे के जिला शिक्षा पदाधिकारियों से मिली रिपोर्ट के आधार पर तैयार की गई थी। एक हजार से अधिक उच्चतर माध्यमिक स्कूल में शिक्षकों के पद रिक्त रहने की जानकारी दी गई है। कोर्ट को बताया गया है कि commerce शिक्षकों की कमी के कारण स्कूल में commerce की पढ़ाई नहीं हो पा रही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, मुख्यमंत्री Nitish Kumar समेत कई लोगों ने दी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की बधाई। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज सत्तरवां जन्मदिन है। देश भर में Bharatiya Janata Party प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन को सेवा सप्ताह के रूप में मना रही है। इसके साथ ही गुरुवार सुबह से प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर बधाई का तांता देखने को मिला। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से लेकर गृहमंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, कांग्रेस नेता Rahul Gandhi और अन्य बड़े नेताओं ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की बधाई दी है। वहीं केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने भी ट्वीट करके लिखा कि राष्ट्रीय सेवा और गरीबों कल्याण के प्रति समर्पित देश के सर्वप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने भी ट्वीट करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई दी है। उन्होंने लिखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जन्मदिन की बधाई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं और जीवन का आदर्श प्रस्तुत करने की बात कही है। वहीं दूसरी तरफ बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं दी है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar कल करेंगे ISBT और Krishi Bhawan का उद्घाटन। मुख्यमंत्री Nitish Kumar कल पटना में आधुनिक सुविधाओं वाले अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल का Krishi Bhawan का उद्घाटन करने वाले हैं। उद्घाटन समारोह शाम पांच बजे आयोजित होने की उम्मीद जताई जा रही है। नगर विकास एवं आवास विभाग ने इस कार्यक्रम को फाइनल होते ही तैयारी शुरू करने का फैसला सुनाया। वहीं उद्घाटन के साथ ही ISBT में बसों का परिचालन शुरू करवा दिया जाएगा। ऐसे में बिहार ही नहीं दूसरे राज्यों से सीधी सड़क परिवहन सेवा सुगम हो जाएगी। राज्य के विभिन्न कोनों से हर दिन हजारों की संख्या में लोग पटना आते जाते हैं। दूसरे शहरों के आवागमन की समुचित व्यवस्था एवं यात्री बसों की व्यवस्थित संचालन के लिए ही साल 2017-18 में ISBT योजना की प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान की गई थी। इस योजना की लागत तीन सौ उनचालीस करोड़ बाईस लाख बताई गई है। ISBT तमाम आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित है। इसे तीन भागों में बांट कर बनाया गया है। BPSC ने पाँच सौ बासठ पदों के लिए मांगे आवेदन। बिहार लोक सेवा आयोग ने बुधवार को छियासठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके लिए चौदह विभाग में चिन्हित किया गया पाँच सौ बासठ पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया अट्ठाईस सितंबर से शुरू होने वाली है। संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि गृह विभाग में पुलिस उपाधीक्षक के जिला समादेष्टा के दो और कारा अधीक्षक के तीन, वाणिज्य कर विभाग में राज्य कर सहायक आयुक्त के ग्यारह पदों पर नियुक्ति करवाई जाएगी। वहीं निर्वाचन विभाग में अपर सचिव पदाधिकारी के दो, श्रम संसाधन विभाग में नियोजन पदाधिकारी के पांच, गन्ना उद्योग और विभाग के एक पदाधिकारी के पांच और उसके साथ ही गृह विभाग के प्रोबेशन पदाधिकारी के उन्नीस, परिवहन विभाग के अपर जिला परिवहन पदाधिकारी के तीस, नगर विकास आवास विभाग में नगर कार्यपालक पदाधिकारी के पंद्रह, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग में आपूर्ति निरीक्षण के लिए एक सौ सत्तावन, श्रम विभाग में श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के इक्यावन, वहीं राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में राजस्व अधिकारी के छियासठ पदों पर आवेदन की प्रक्रिया शुरू करवाई जाएगी। रघुवंश बाबू के सपने को पूरा करने की शुरू हुई तैयारी। रघुवंश प्रसाद सिंह के गुजर जाने के बाद बिहार सरकार उनकी आखिरी इच्छा को पूरी करने के लिए पूरी तत्परता के साथ काम कर रही है। इसी क्रम में अब औराई प्रखंड के बेनीपुर गांव में समाजवाद के पुरोध कलम के जादूगर रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा बनाया गया उनका ऐतिहासिक मकान और उनकी समाधि बच जाएगी। पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं समाजवादी नेता रघुवंश प्रसाद सिंह के पत्र के आलोक में राज्य सरकार ने बेनीपुर गाँव में उनके जमीनों जद को मकान को चारों तरफ से रिंग बांध बनाने की घोषणा कर दी है। इस मकान की दीवारें जयप्रकाश नारायण, प्रभावती देवी, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर, शिव पूजन सहाय फिल्मकर, पृथ्वी राज कपूर और सूर्य नारायण सिंह समेत अनेक समाजवादी नेताओं और साहित्यकारों की मेजबानी की साक्षी है। भोजपुरी एक्ट्रेस Akshara Singh ने रवि किशन का किया समर्थन। Akshara Singh ने रवि किशन के बयान पर अपना पक्ष लिया है, जिसके तहत उन्होंने इस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए साफ तौर पर कहा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में तो देश को दो दो सांसद दिए हैं और इस इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक फिल्में भी बनाई जाती हैं, जिनमें हम कलाकारों को एक नई पहचान मिली है। इतना ही नहीं, Akshara Singh ने डायरेक्टर अनुभव सिन्हा के बयान पर भी जवाब दिया है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि भोजपुरी पर उंगली उठाने वाले पहले अपने गिरेबान में झांक कर देख ले, खुद कैसा काम कर रहे हैं और भोजपुरी फिल्म को बदनाम कर रहे हैं। अक्षरा नहीं रवि किशन के बयान का समर्थन करते हुए साफ तौर पर कहा है कि इंडस्ट्री में गलत के खिलाफ आवाज उठाना क्या गलत है, वो भी उसने आवाज उठाई है जिसने भोजपुरी को एक नई पहचान दिलवाई है। जो भोजपुरी बिना किसी सरकारी मदद की और सहानुभूति के अपने दम पर अपनी पहचान बनाई, उस पर कोई कैसे बोल सकता है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Vishwakarma Puja के मौके पर प्रदेशवासियों को दी बधाई। राज्यपाल फागू चौहान और मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने राज्य के लोगों को Vishwakarma Puja की हार्दिक बधाई दी है। मुख्यमंत्री ने अपने शुभकामना संदेश में साफ तौर पर कहा है कि राज्य और देश के विकास में तकनीकी विशेषज्ञों की महत्वपूर्ण भूमिका है। अभियंताओं और शिल्पों का भी योगदान काफी महत्वपूर्ण है। मेहनतकश शिल्पकार और कौशल के सम्मान का प्रतीक Vishwakarma Puja की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। इसके साथ ही राज्यपाल फागू चौहान ने भी सभी राज्यवासियों को Vishwakarma Puja की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि श्रम निर्माण और सृजन के देवता भगवान विश्वकर्मा की असीम कृपा समस्त बिहारवासियों पर बनी रहे ताकि राज्य प्रगति के पथ पर निरंतर आगे बढ़े। भागलपुर से पटना के बीच हवाई सेवा का ट्रायल लैंडिंग होगा अठारह को। भागलपुर से पटना के बीच हवाई सेवा का ट्रायल अठारह सितंबर को शुरू किया जाएगा। हिमालय पुत्र एविएशन लिमिटेड ने डीएम को पत्र लिखकर लैंडिंग की अनुमति मांगी है। हिमालय पुत्र एविएशन लिमिटेड के एजीएम विक्रम सिंह ने डीएम को पत्र भेजकर इस बात की जानकारी दी है। साथ ही विमान के भागलपुर हवाई अड्डा आने और जाने के संभावित समय की जानकारी भी दी है। विमान पटना से भागलपुर हवाई अड्डे पर पहुंचेगा। इसके साथ ही यहां से पटना की तरफ प्रस्थान करेगा। डीएम प्रणव कुमार ने बताया है कि विमान की लैंडिंग की अनुमति ली गई है। एनओसी की प्रक्रिया पूरी करने के बाद अनुमति दी जाएगी। अभी भागलपुर से हवाई सेवा शुरू होने के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। हिमालय पुत्र एविएशन लिमिटेड के ऑपरेशन ने बताया है कि वर्तमान में वीआईपी मूवमेंट के देखा जाएगा कि विमान के लायक हवाई अड्डे पर सुविधा उपलब्ध है या नहीं। सरकार के भरोसे बैठे ग्रामीणों ने खुद बनाई पुल। सरकार के भरोसे लगभग तीस साल से बैठे ग्रामीणों ने थक हार कर अंत में खुद ही पुल बना लिया। यह वाकया है बिहार के गया के बुद्धौल गांव का, जहां पर ग्रामीणों ने पिछले तीस साल से सरकार की तरफ से मदद मुहैया करवाने की आस लगाए बैठे थे, मगर सरकार की तरफ से मदद नहीं मिलता देख आपसी सहयोग के बाद तीस साल से बंद पड़ी पेंडिंग पुल के निर्माण का बीड़ा उठाया है। स्थानीय ग्रामीणों के मुताबिक इस पुल के निर्माण के लिए कई बार जनप्रतिनिधि, नेताओं और सरकार से मांग किया जा चुका था, मगर सरकार की तरफ से कोई मदद मुहैया नहीं करवाई गई, जिसके बाद ग्रामीणों ने खुद ही आपसी सहयोग से इसे बनाने का फैसला लिया। राज्यसभा में आरसीपी सिंह ने प्रवासी शब्द पर जताई आपत्ति। जदयू सांसद आरसीपी सिंह ने प्रवासी शब्द पर आपत्ति व्यक्त की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि जब देश में नागरिकता एक है तो फिर कहां से प्रवासी शब्द का निर्माण हुआ। उन्होंने उन्होंने श्रमिकों के लिए प्रवासी शब्द के इस्तेमाल को बंद करने का फैसला लिया है। उन्होंने कोविड 19 और सरकार की तरफ से उठाए गए कदमों पर राज्यसभा में चर्चा के दौरान उक्त बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि कोविड 19 के इस माहौल में धन्यवाद। इसके साथ ही उन्होंने जान गंवाने वालों को श्रद्धांजलि भी व्यक्त की है। वहीं प्रवासी शब्द को लेकर उन्होंने कहा कि देश का संविधान हमें देश में किसी भी जगह पर रहने और काम करने की आज़ादी देता है। अर्थव्यवस्था भी हमारी पूंजी है और पूंजीपति भी है। देश के हर क्षेत्र के निर्माण के लिए बिहार के लोगों ने काम किया है और उनको प्रवासी कहकर अलग थलग करने का प्रयास किया जा रहा है, जबकि हमारा देश एक है, हमारी नागरिकता एक है। मतदान केंद्र पर वोटरों को दिया जाएगा दाएं हाथ का ग्लव्स। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए निर्वाचन आयोग लगातार नियमों को लागू कर रही है। इसी क्रम में अब निर्वाचन आयोग ने विधानसभा चुनाव के दौरान मतदान केंद्रों पर वोटरों को ग्लव्स मुहैया करवाने की बात कही है। वहीं यह भी साफ तौर पर कहा है कि सभी वोटरों को सिर्फ दाएं हाथ का ग्लव्स मुहैया करवाया जाएगा। मतदाता रजिस्टर पर साइन करने और ईवीएम का बटन दबाने के पहले वोटरों को सिर्फ दाहिने हाथ में पहनने के लिए ग्लव्स दिया जाएगा, यानी वोटरों के बाएं हाथ में ग्लव्स नहीं होगा। इसके पीछे का तर्क यह है कि वोटरों के बाएं हाथ की उंगली पर स्याही लगाई जाएगी। मतदाता अगर दोनों हाथ में ग्लव्स पहनेंगे तो स्याही लगाने में परेशानी होगी। इसी को ध्यान में रखते हुए यह रणनीति बनाई गई है। वोटरों को सिर्फ दाहिने हाथ के लिए ग्लव्स दिया जाएगा। निर्वाचन विभाग के सूत्रों के अनुसार जल्द ही इस बाबत सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी किया जाएगा। बिहार में एमबीबीएस कोर्स में बढ़ाई जाएगी सीटों की संख्या। राज्य में मेधावी छात्र छात्राओं को मेडिकल की पढ़ाई के लिए राज्य से बाहर नहीं जाना पड़ेगा। इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए राज्य के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मुहैया करवाने के लिए इस दिशा में काम किया जा रहा है। सरकार ने इसके लिए राज्य के तीन नए मेडिकल कॉलेज अस्पताल बेतिया, मधेपुरा और पावापुरी में एमबीबीएस सीटों की संख्या बढ़ाने का निर्णय लिया है। इसके लिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के निर्धारित लक्ष्य के अनुरूप मेडिकल कॉलेज अस्पताल में शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक चौदह पदों का सृजन किया जाएगा। वर्धमान महावीर मेडिकल कॉलेज नालंदा और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अस्पताल बेतिया में सीटों की संख्या 100 से बढ़ाकर 150 करने की योजना बनाई गई है। लोजपा सांसदों ने 143 सीटों पर ठोका दावा। आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच लोजपा ने एक बार फिर से बिहार के 143 विधानसभा सीटों पर दावा ठोक दिया है। लोजपा के सांसद की बैठक में बिहार संसदीय बोर्ड के प्रस्ताव पर सहमति जताई गई है। बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक में एक विधानसभा सीटों पर चुनाव की तैयारियों की बात कही गई थी। हालांकि पार्टी सांसदों की तरफ से चिराग पासवान को गठबंधन और सीट बंटवारे पर फैसला लेने के लिए अधिकृत किया गया है। इसको लेकर जल्द ही लोजपा के केंद्रीय संसदीय बोर्ड की बैठक भी बुलाई गई है, जिसमें एक सीटों पर चुनावी मैदान में उतरने का अंतिम फैसला लिया जाएगा। वहीं इससे पहले बुधवार को दिल्ली में लोक जनशक्ति पार्टी के सांसदों की बैठक के बाद बिहार प्रदेश अध्यक्ष और समस्तीपुर के सांसद प्रिंस राज ने कहा है कि बिहार संसदीय बोर्ड में एक सीटों की सूची मांगी गई है। गौतम गंभीर ने आईपीएल के पहले मैच में मजबूत टीम को लेकर कही अहम बात। भारतीय टीम के पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर ने आईपीएल के आयोजन से पहले ही मजबूत टीम के बारे में अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि आईपीएल के आगामी सीजन के पहले मैच में मुंबई इंडियंस का पलड़ा चेन्नई सुपर किंग्स पर ज्यादा भारी नजर आ रहा है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मुंबई की टीम में ट्रेंट बोल्ट तथा बुमराह की जोड़ी जीत की प्रबल दावेदार बनती है। मुंबई में श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा की जगह पर ट्रेंट बोल्ट को अपनी टीम में जोड़ा गया है। मलिंगा निजी कारणों से तेरहवें संस्करण से हटाए गए थे। कोविड 19 के कारण इस बार का आईपीएल संयुक्त अरब अमीरात में खेला जा रहा है। वहीं लीग का पहला मैच उन्नीस सितंबर को होने वाला है, जिसमें मुंबई और चेन्नई आमने सामने होगी। इस पर गंभीर ने कहा है कि वो बोल्ट और बुमराह की जोड़ी देखने के लिए काफी उत्सुक है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी आए कोविड 19 की चपेट में। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी कोविड 19 पॉजिटिव पाए गए हैं। गडकरी ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी। उन्होंने बताया है कि कल मैं कमजोर महसूस कर रहा था और अपने डॉक्टरों के परामर्श जब मैंने किया तो चेकअप के दौरान कोविड 19 रिपोर्ट मेरी पॉजिटिव आई है। उन्होंने कहा कि मैं सभी के आशीर्वाद और शुभकामनाओं से ठीक हूं, मैंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। उन्होंने आगे यह भी कहा कि मैं सभी से अनुरोध करता हूं कि जो मेरे संपर्क में आए हुए हैं वो सावधान रहे और प्रोटोकॉल का पालन करते हुए सुरक्षित रहे और अगर संभव हो तो अपनी जांच एक बार जरूर करवा लें। वहीं आपको बता दें, कोविड 19 पॉजिटिव पाए गए नितिन गडकरी फिलहाल आइसोलेशन में रखे गए हैं, जहां वो अपना इलाज करवा रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार STET में commerce student को शामिल करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।